17 अक्टूबर से ग्रह नक्षत्र में बड़ा परिवर्तन। नीच राशि में ग्रहों के राजा सूर्य, कन्या से तुला में सूर्य का प्रवेश। शुभता से ज्यादा अशुभता का संकेत, मान प्रतिष्ठा को बड़ा नुकसान, दौलत पर दरिद्रता का ग्रहण। बारह राशियों पर सूर्य गोचर का प्रभाव देखें सिर्फ Dharm Gyan पर।
Dharm Gyan के दर्शकों का स्वागत है। kavita राणा मेरे साथ आचार्य मयंक शर्मा जी। मयंक जी स्वागत है आपका।
धन्यवाद kavita जी, सभी दर्शकों को सादर नमस्कार।
दिवाली से ठीक पहले ग्रह नक्षत्रों में एक बहुत बड़ा परिवर्तन, ग्रहों के राजा यानी कि सूर्य 17 अक्टूबर से राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं। अब कन्या से तुला में प्रवेश कर जाएंगे। लेकिन सबसे बड़ी बात ये जो कि मयंक शर्मा जी ने मुझे बताया कि अब की बार सूर्य अपनी नीच अवस्था में हो गई, यानी कि सूर्य नीच के हो जाएंगे और वो भी तुला राशि में। अब ये सोचिए कि सूर्य के इस गोचर के चलते आप पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। बात हमेशा की तरह हम 12 की 12 राशियों को लेकर करेंगे, लेकिन सबसे पहले इस गोचर की शुभता और अशुभता को जानते हैं मयंक जी से। बताएं।
बिल्कुल, देखिए kavita जी, सूर्य हर माह राशि परिवर्तन करते हैं और एक महीने तक एक ही राशि में रहते हैं।
हम्म।
और अभी कहते हैं कि सूर्य की जो नीच राशि है तुला राशि मानी जाती है, यानी कि जब तुला राशि में आते हैं तो कहीं ना कहीं सूर्य की जो शक्ति है वो कमज़ोर पड़ती है, क्योंकि सूर्य जो है सिंह राशि के स्वामी और सूर्य अग्नि तत्व के ये ग्रह माने जाते हैं।
हम्म।
और जब ये वायु तत्व की राशि तुला राशि में जाते हैं तो कहीं ना कहीं इनकी शक्ति जो है वो कमज़ोर पड़ती है। सूर्य के शुभ फल मिलने बहुत कम होते हैं और अशुभ फलों की वृद्धि हो जाती है।
हम्म।
ये बात समझिए। तुला में ये नीच के होते हैं और मेष राशि में इनको उच्च का माना जाता है और सिंह राशि में स्वग्रही है, यानी कि सिंह राशि के स्वामी माने गए हैं।
हम्म।
अब इस बार सूर्य जैसे ही नीच के होंगे तो बुध वहां पर पहले से ही बैठे हुए हैं।
जी।
अब ये समझिए कि सूर्य नीच, बुध साथ में बैठेंगे, बुधादित्य राजयोग बना, अब एक शुभ योग भी बनेगा और सूर्य नीच के भी हैं, तो क्या फल रहने वाला है बारह राशियों के ऊपर ये आपको बताएंगे। जनरली ये कहते हैं कि सूर्य अगर नीच का होता है तो ये हम कहते हैं कि देश दुनिया के लिए, राजनीति से जुड़े लोगों के लिए, राजनेताओं के लिए, अभिनेताओं के लिए ये योग अच्छा नहीं माना जाता है। इन लोगों को स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां रहती हैं या किसी की मृत्यु की भी अशुभ समाचार इस समय पे मिल जाता है, इस तरह की चीज़ें बनती हैं। या सूर्य अगर तुला राशि में हो तो मार्केट में थोड़ा सा उतार चढ़ाव देखा जाता है।
जी।
और इस बार बुध के साथ है तो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा अशुभ प्रभाव नहीं रहेगा, तो इसलिए बहुत ज़्यादा चिंता वाली बात नहीं है। लेकिन क्योंकि जब कोई भी ग्रह नीच का होता है तो वो कुछ ना कुछ तो परेशानियां हर राशि को देके जाता है। जिस तरह से जब कोई ग्रह उच्च का होता है तो बारह राशियों को कुछ ना कुछ शुभ फल मिलते हैं, तो नीच के होने पर भी बारह राशियों को कुछ ना कुछ परेशानियां रहेंगी। वो क्या परेशानियां होंगी वो हम आपको बताएंगे और क्या सावधानियां आपको रखनी चाहिए जिससे कि इस समय को टाला जा सके। क्योंकि बता दें कि जैसे ही ये सूर्य का गोचर होगा, पीछे पीछे मंगल का भी महागोचर होने जा रहा है, क्योंकि मंगल 20 तारीख से नीच के हो जाएंगे, तो तकरीबन तकरीबन दो ग्रह आने वाले एक महीने तक एक साथ नीच के रहेंगे।
जी बिल्कुल। और देखिए, हमेशा की तरह मैं आप लोगों को ये बताने की कोशिश करती हूँ कि जो हम ग्रह गोचर वाले जो ये वीडियोस लेके आते हैं, इसके पीछे का देखिए हमारा सिर्फ यही लक्ष्य है आपको ये समझाना कि समय-समय पर जब ग्रह चाल बदलती है तो उसका प्रभाव हम लोगों की ज़िंदगी पर पड़ता है। और इसी के चलते इसी कड़ी में अब हम आइए राशि पर फटाफट से बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे हम मेष राशि मंगल के बारे में।
मेष राशि वालों, सप्तम भाव में सूर्य आकर नीच के हो गए, बुध पहले से ही बैठे हुए वहां।
जी।
तो यहाँ पर क्या है कि कोई भी काम अगर आप पार्टनरशिप में कर रहे हैं तो उसमें जो है आपके पार्टनर के साथ विवाद हो सकता है या पार्टनरशिप टूटने की हालात भी बन सकते हैं। थोड़ा सा संभल के चलें, अपने क्रोध पे नियंत्रण रखें, क्रोध की अधिकता बढ़ जाएगी इस समय।
हम्म।
जीवन साथी की सेहत का ध्यान रखें या जीवन साथी के साथ किसी तरह का मनमुटाव नहीं करना चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखें और अपनी संतान की सेहत का भी ध्यान रखें, क्योंकि मंगल भी आपकी राशि के स्वामी नीच के होने वाले हैं। तो मेरा मानना यह है कि ये समय थोड़ा सा संभल कर चलना चाहिए। मेष राशि वालों को कोई भी फैसले लेने हैं तो सोच समझ कर लें और कोई ठोस निर्णय लें। जल्दबाजी में कोई फैसला लेंगे तो वो गलत भी आपके लिए साबित हो सकता है।
जी।
ऐसे में धन हानि होने की आशंका रहती है या भूल चूक वश हम कहीं गलत जगह पैसा निवेश कर देते हैं, किसी को उधार दे देते हैं, उस चीज़ से बचना चाहिए।
इसी कड़ी में वृषभ के लिए कितनी शुभता और अशुभता?
देखिए, वृषभ राशि वालों के छठे भाव में, छठे भाव में सूर्य का गोचर बहुत अच्छा माना जाता है, तो शत्रु बाधा, कोर्ट कचहरी के मामले थे, उनसे आपको छुटकारा मिलेगा।
जी।
विदेश यात्रा का योग बनेगा, विदेशों से लाभ। जो लोग विदेश जाना चाहते हैं इस समय पे, जिनका वीज़ा नहीं लग पा रहा था, वीज़ा लगेगा। जो लोग विदेश में नौकरी ढूंढ रहे हैं उनको नौकरी मिल जाएगी अगर आप ऑलरेडी विदेश में रह रहे हैं। तो ये समय वृषभ के लिए अच्छा कहा जा सकता है, क्योंकि छठे भाव में सूर्य का गोचर जो है अच्छा माना गया, लेकिन इस बार नीच के भी हैं, तो भाई थोड़ा सा सेहत का ध्यान रखें आप यहाँ, और विवादों से अपने आप को आपको दूर रखना चाहिए।
चलिए बात करेंगे मिथुन राशि के बारे में।
मिथुन राशि वालों, पंचम भाव में सूर्य देव नीच के होंगे, तो पेट संबंधी तकलीफ बढ़ सकती है, आंतों में इन्फेक्शन होना, और संतान की सेहत का भी ध्यान रखें, क्योंकि पंचम भाव संतान का भी है और विद्या का भी है। छात्रों को इस समय ध्यान से मन लगाकर पढ़ाई करनी पड़ेगी। ध्यान आपका भटक सकता है पढ़ाई से, पढ़ने बैठ रहे हैं तो ध्यान खेल में रहेगा, फिल्म में रहेगा, तो उस चीज़ से बचें, अन्यथा तो परेशानियों में आपको आने वाले समय में सूर्यदेव डाल सकते हैं, क्योंकि एक महीने का गोचर है, थोड़ा सा संभल के चले मिथुन राशि वालों।
जी।
काम कारोबार के क्षेत्र से जो जुड़े हुए लोग हैं या इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस करते हैं, उनको ज़रूर लाभ मिलता हुआ नजर आ रहा है।
मेष, वृषभ, मिथुन, इन तीनों राशियों के बारे में तो मैं जी से जान लिया और अब बात करेंगे कर्क के बारे में।
कर्क राशि वालों चतुर्थ भाव में नीच के हो रहे हैं तो आपको थोड़ा सा अपनी सेहत का ध्यान रखना चाहिए। भाई यहाँ गले छाती के रोग से परेशान रह सकते हैं, माता जी की सेहत का ध्यान रखें।
जी।
सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये कि किसी भी तरह का विवाद टाल दें, क्रोध की अधिकता रह सकती है तो गुस्से में अगर कोई भी निर्णय ना ले तो बेहतर रहेगा।
हम्म।
और कार्य क्षेत्र के लिए गोचर आपके लिए बहुत अच्छा है, काम कारोबार नौकरी व्यवसाय में लाभ होगा और अच्छे परिवर्तन के योग भी बनते हुए नजर आ रहे हैं।
चलिए, कर्क के बाद सिंह राशि, क्योंकि यहीं से इस बार सूर्य ने गोचर किया है, इनके लिए क्या है?
सिंह राशि के स्वामी नीच के होने जा रहे हैं। अब किसी राशि के स्वामी अगर नीच के हो जाएं तो परेशानियों को बढ़ा देते हैं, तो यहाँ पर आपको अपनी सेहत का बहुत ध्यान रखना है।
हम्म।
गले छाती के रोग से परेशान ग्रसित रह सकते हैं। थायराइड अगर आपका बढ़ा हुआ है तो जांच करा लें, इस इस तरह की समस्याएं बढ़ सकती हैं।
जी।
कहीं ना कहीं शत्रु बाधा भी कुछ ज़्यादा इस समय रहेगी सिंह राशि वालों के। हर काम में अड़चने आएंगी, भाग्य साथ तो देगा मगर रुक रुक कर। कोई भी काम बहुत देरी से बनता हुआ नजर आएगा। जो आपको लग रहा है कि दो तीन दिन में हो जाना चाहिए वो दस दिन में हो सकता है। अगर आप सरकारी नौकरी में हैं या राजनेता हैं तो आपको विशेष सावधान रहना चाहिए, वाणी पर संयम रखना चाहिए।
हम्म।
किसी भी कार्य में लापरवाही करने से बचें और धन का निवेश न करें।
चलिए, सिंह के बाद कन्या के लिए ये आने वाले 31 दिन सूर्य के इस गोचर में।
कन्या राशि वालों, ये समय धन हानि की ओर संकेत दे रहा है और वाणी पर संयम रखें, यानी पैसा किसी को भी उधार नहीं देना है, ना कहीं बिजनेस में लगाना है और मानसिक तनाव से ग्रसित रह सकते हैं।
हम्म। जी।
अपनी वाणी पर नियंत्रण रखें इस समय तो आपके लिए बेहतर रहेगा। सेहत का भी ध्यान रखना चाहिए। कोई भी नए कार्य की शुरुआत ना करें, जो जैसा चल रहा है उसको वैसे ही चलते देना चाहिए।
बिल्कुल। और अब बात करेंगे तुला के बारे में, क्योंकि यहीं पे सूर्य नीच के हो रहे, तो इनके लिए कितनी परेशानियां अब की बार?
देखिए, लगन में किसी भी लगन में सूर्य आते हैं तो एरोगेंस ईगो देते हैं, क्रोध की अधिकता को बढ़ाते हैं, क्योंकि अग्नि तत्व के ग्रह हैं और यहाँ वायु तत्व में रहेंगे तो अनबैलेंस सिचुएशन सी रहेगी, मन जो है आपका भटकाव की स्थिति रहेगी, क्रोध अधिक आएगा, मन में चंचलता रहेगी, किसी भी कार्य में सफलता नहीं मिलेगी।
हम्म। जी। हम्म।
हालांकि ये समय खासकर जो लोग व्यापार करते हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा।
जी।
व्यापारियों को अच्छा लाभ मिलता हुआ नजर आ रहा है, बिजनेस में आपको ज़रूर लाभ मिल जाएगा। जीवन साथी की भी तरक्की होगी, जीवन साथी को फायदा भी मिलता हुआ नजर आ रहा है।
चलिए, तुला के बाद अब आगे बढ़ते हुए बात करेंगे वृश्चिक राशि के बारे में।
वृश्चिक राशि वालों, ये समय अपनी सेहत का ध्यान रखने का है। जो लोग सरकारी नौकरी में हैं उनको कुछ परेशानी आ सकती है, तो वरिष्ठ अधिकारियों के साथ जो है संबंध बना के रखें तो आपके लिए बेहतर रहेगा।
जी। हम्म।
काम कारोबार में अस्थिरता रहेगी इस महीने, मतलब कि खर्च ज़्यादा रहेगा और आपकी आय कम रहेगी। सेहत का भी ध्यान रखें और नए कार्य की शुरुआत ना करें।
धनु राशि,
धनु राशि वालों के लिए समय काफी अच्छा है। लाभ स्थान में सूर्य है तो धन लाभ होगा उत्तम मात्रा में, संतान सुख की प्राप्ति होगी, काम कारोबार बनेगा, रुके हुए कार्य भी पूर्ण होते जा रहे हैं।
हम्म।
कोई कंपटीशन अगर इस समय आप लड़ रहे हैं, कोई परीक्षा दे रहे हैं, तो उसमें निश्चित रूप से बड़ी सफलता आपको मिलती हुई नजर आ रही है।
मकर राशि,
मकर राशि वालों, आपके कार्य क्षेत्र में थोड़े से मिले जुले परिणाम मिलेंगे, सफलता मिलेगी, लेकिन थोड़ा देरी के साथ, रुक रुक के आपके सभी कार्य पूर्ण होंगे।
हम्म।
कोशिश करें कि दफ्तर में किसी के साथ मनमुटाव से बचें, खासकर अपने कलीग्स के साथ या अपने बॉस के साथ।
जी।
आर्गुमेंट ना करें तो आपके लिए बेहतर रहेगा और किसी भी कार्य में लापरवाही इस समय नहीं करनी चाहिए।
चलिए अपनी अंतिम राशि से पहले कुंभ के बारे में बात करेंगे।
कुंभ राशि वालों, भाग्य स्थान में आपके सूर्यदेव नीच के हो रहे हैं तो भाग्य में अड़चन पैदा करेंगे और जीवन साथी के साथ कुछ ना कुछ मनमुटाव हो सकता है, क्योंकि आपके सप्तम भाव के स्वामी सूर्य हैं, वो नीच के हो रहे हैं, तो जीवन साथी की सेहत का भी ध्यान रखें, कोई आर्गुमेंट ना हो उस चीज़ का ध्यान रखें और पैसे का निवेश अभी नहीं करना चाहिए क्योंकि लगन में शनि भी वक्री है तो थोड़ी परेशानी बढ़ा रहे हैं।
हम्म। जी।
ये समय थोड़ा संभल के चलें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। सूर्यदेव को जल चढ़ाने से विशेष लाभ मिलेगा।
चलिए मीन राशि।
मीन राशि वालों, अष्टम भाव में सूर्य जो है नीच के ओर रखे हैं, तो यहाँ पर ऐसे सूर्य जो है छठे भाव के स्वामियों के अष्टम भाव में बैठे हैं, बीमारी दे सकते हैं, लंबी बीमारी के योग बन सकते हैं। सेहत का ध्यान रखें, अगर आपको कोई पुरानी बीमारी चल रही है तो भाई लापरवाही ना करें, दवाई समय से लें, डॉक्टर को दिखाएं।
हम्म।
हालांकि ये विपरीत राजयोग बनता है जिसमें आपको धन लाभ उत्तम मात्रा में होता है, तो पैसा तो आपके पास आएगा, शोहरत भी मिलेगी, लेकिन परेशानियां बढ़ेंगी, सेहत संबंधी दिक्कतें बढ़ सकती हैं, थोड़ा सा सावधान रहना होगा।
मयंक जी, ओवरऑल देखा जाए तो इस बार सूर्य का ये गोचर कहीं ना कहीं अशुभता ज़्यादा लेकर आ रहा है, तो क्या कुछ उपाय हैं जो इस अशुभता को कम किया जा सकता है, परेशानियों को टाला जा सकता है
जी देखिए, उपाय के तौर पे आप क्या करें, सूर्य देव को जल चढ़ाएं, उसमें थोड़ा सा नियमित रूप से लाल पुष्प डाल के, हल्दी डाल के बहुत अच्छा रहेगा।
नियमित रूप से? हम्म।
अपने पिताजी या दादाजी की आशीर्वाद जरूर लें, उनकी सेवा करें, उनकी सलाह मानेंगे तो विशेष लाभ मिलेगा।
हम्म।
और जो मंदिर में पुजारी हैं उनको गुड़ का दान करने से विशेष लाभ मिलेगा। ओम आदित्याय नमः इस मंत्र का जाप करें रोजाना, जिससे कि आपको सूर्य देव के अशुभ फलों से जो उनके प्राप्त हो रहे हैं उनसे छुटकारा मिल जाए।
बिल्कुल। तो चलिए मुझे मयंक जी को इजाज़त दीजिए, फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।